Good IMC, good IMC, good IMC. Friends, network marketing join करने के बाद पहला स्टेप है लिस्ट बनाओ। अपने जान पहचान के ऐसे सौ लोगों की लिस्ट बनाओ। आपको लगता है कि जो पैसा कमाना चाहते हैं या जो आपकी बात सुनेंगे, जो आपकी इज्जत करते हैं, हमें ऐसे लोगों की लिस्ट बनानी है। हम गलती क्या करते हैं, हम ज्वाइन कर लेते हैं, हम लिस्ट नहीं बनाते हैं। तो अगर आपको सफल होना है तो पहला काम करो, लिस्ट बनाओ। सौ लोगों की एटलीस्ट लिस्ट बनाओ। एक कॉपी अपने पास रखो, एक कॉपी झेरोक्स अपने सीनियर को दे दो और एक एक करके अपने सीनियर को इन लोगों से मिलवाओ। अगर सेमिनार में बुला सकते हो तो सेमिनार में बुलाओ, लेकिन अकेले खुद जाके कन्विंस मत करो दोस्तों। हम गलती क्या करते हैं, हमको गाड़ी चलाने नहीं आता, हम दूसरे को गाड़ी चलाना सिखाने चले जाते हैं। तो ये गलती मत करो। सबसे पहला काम है आपको शुरुआत में अपने सीनियर के साथ जाना है। 10 से 20 बार अपने सीनियर के साथ जाओ, देखो आपका सीनियर कैसे बात करता है, क्या बोलता है, किस क्वेश्चन का कैसे जवाब देता है। तो 10 से 20 बार अपने सीनियर को सिर्फ सुनो। जब सुनोगे तो एक दिन आपको बोलने आ जाएगा। बच्चा पैदा होता है, शुरुआत के छः महीने वो कुछ नहीं बोलता है, अपने माँ बाप को सुनते रहता है, सुनते रहता है, उसके घर में जो भी बातें होती हैं सुनते रहता है और एक दिन बच्चा बोलने लगता है दोस्तों। उसी तरह से आपको भी शुरुआत के 20 प्लान तक कुछ नहीं बोलना है, चुपचाप मौन धारण करके रहना है, अपने सीनियर को सुनना है। क्योंकि जब आप सुनोगे तो ही सुना पाओगे, जब आप सीखोगे तो ही सिखा पाओगे। तो मैं यही बोलूँगा, शुरुआत के 10 से 20 प्लान तक अपने सीनियर के साथ जाओ, खुद कुछ भी मत बोलो। आपका ओनली काम है अपॉइंटमेंट फिक्स करना और अपने सीनियर से मिलवाना। ये सफलता की पहली सीढ़ी है। ज़्यादातर हम गलती क्या करते हैं, हम खुद चले जाते हैं प्लान देने के लिए। अरे जब आपको अभी नेटवर्क मार्केटिंग की ए बी सी डी नहीं पता है तो आप सामने वाले को क्या बताओगे? और सामने वाला जुड़ता नहीं, आपको भी निगेटिव करके भेज देता है। इस दुनिया में ऐसे केकड़े बहुत पड़े हैं जो ना आगे जाएंगे ना आगे जाने देंगे। तो अगर आपको ऐसे लोगों से बचना है तो शुरुआत में अपने सीनियर के साथ जाओ।
और सीनियर वो शख्स है जो हमेशा आपको सफल बनाना चाहता है। वो यही चाहता है कि हमारे साथ जो भी एसोसिएट जुड़ता है वो लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा आगे जाए, क्योंकि आपकी सफलता में सीनियर की सफलता छुपी हुई है। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, first step make a list. Plan देने से किसी से भी पहले आप अपना लिस्ट बनाओ। आपके पास 50 से 100 लोगों की लिस्ट होनी चाहिए। उसके बाद हमेशा अपने जेब में प्रोडक्ट रखो। एटलीस्ट 1000 से 2000 रुपये का प्रोडक्ट हमेशा अपने जेब में रखो। 5000 के लमसम में प्रोडक्ट हमेशा अपने घर पे रखो कि कोई भी आए तो आपके घर पे भी आए तो सामने से पूछना चाहिए कि ये प्रोडक्ट कैसा है। तो आपको नहीं बोलना पड़ेगा, सामने वाला पूछेगा और आपको बताना रहेगा। तो अपने घर पर एटलीस्ट 5000 का प्रोडक्ट रखो, अपने बैग में हज़ार दो हज़ार का प्रोडक्ट रखो। कहीं भी जाते हो प्रोडक्ट आपके साथ होना चाहिए, क्योंकि जब हमारे पास एडवर्टाइज करने का मटेरियल नहीं रहेगा तो हम बिजनेस क्या करेंगे। बॉर्डर पे अगर सैनिक जाता है तो उसके पास गोली होती है, बंदूक होती है, तो उसी तरह से हमारी बंदूक और गोली क्या है, हमारा प्रोडक्ट्स। तो आप प्रोडक्ट्स हमेशा अपने साथ रखो, प्रोडक्ट्स को मैक्सिमम कंज्यूम करो। First you have to consume. ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सेमिनार में बैठाओ, क्योंकि जब लोग सेमिनार में बैठेंगे तो ऑटोमेटिक सीख जाएंगे, आपको ज़्यादा सिखाना नहीं पड़ेगा। और जुड़ने के बाद एटलीस्ट 20 बार आप सेमिनार में बैठो, जितनी भी हमारी ट्रेनिंग मीटिंग होती है उसमें बैठो, क्योंकि हम नहीं सीखेंगे तो हम क्या सिखाएंगे। तो बहुत बढ़िया बिजनेस है नेटवर्क मार्केटिंग, लेकिन हमें सीखना पड़ेगा। हम सीखने के लिए रेडी नहीं रहते, इसलिए हम कमाते नहीं हैं। कोई इंडस्ट्री बेकार नहीं है, बेकार हैं तो हम खुद, हम अपने आप को डेवलप नहीं करते और हम चाहते हैं करोड़पति बनना। So it is not possible if you will not learn. हमेशा सीखने के लिए एक्टिव रहो। हर आदमी से आपको सीखने को मिलता है, उसके अंदर जो भी अच्छाइयाँ हैं उसको सीख लो, बुराइयाँ छोड़ दो। हर आदमी से आप सीख सकते हो, सिर्फ आपके अंदर सीखने का नज़रिया होना चाहिए। तो मेक ले लिस्ट, लिस्ट बनाओ, अपने सीनियर को लेके जाओ, खुद प्लान मत दो शुरुआत के 20 प्लान तक, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सेमिनार में, मीटिंग में, ट्रेनिंग में बैठाओ। नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री बहुत बढ़िया इंडस्ट्री है, लेकिन हम सीखते नहीं, इसलिए हम कमाते नहीं हैं। इससे आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो जाती है, नेटवर्क मार्केटिंग से पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो जाती है। यही डेवलपमेंट करने के लिए कुछ लोग दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार जाके फीस देते हैं। यहाँ पर आपकी फ्री में डेवलप हो जाती है। आप अगर नेटवर्क मार्केटिंग करोगे तो आपका ट्रेडिशनल बिजनेस, जो बिजनेस आप पहले से कर रहे हो, वो भी आपका बहुत बढ़िया चलेगा, क्योंकि आपको यहाँ से नॉलेज मिल जाता है हमें समाज में कैसे रहना है, हमें समाज में कैसे बात करना है। तो नेटवर्क मार्केटिंग एक लर्निंग स्कूल है। ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ पैसे के लिए आओ। कुछ लोग टाइम सिक्योरिटी के लिए आते हैं, कुछ लोग मनी सिक्योरिटी के लिए आते हैं, कुछ लोग इंजॉयमेंट करने के हिसाब से आते हैं। हर आदमी का आने का कारण अलग-अलग हो सकता है, लेकिन आपके जो भी सपने होंगे वो सारे नेटवर्क मार्केटिंग के वजह से पूरे हो जाएंगे। तो मैं यही बोलूँगा, हर आदमी को नेटवर्क मार्केटिंग करना चाहिए। आज अमेरिका वर्ल्ड का सबसे अमीर देश है। क्यों है? क्योंकि वहाँ के 80 से 90 परसेंट पब्लिक नेटवर्क मार्केटिंग करती है। हिंदुस्तान वर्ल्ड में लेबर भेजने वाला देश है। हम क्या करते हैं? ओनली लेबर पैदा करते हैं, मजदूर, क्योंकि हम सीखते नहीं हैं, हमारे अंदर टेक्निकली डेवलपमेंट नहीं आता है, तो हम मजदूर भेजते हैं पूरी दुनिया में। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी कंट्री आगे बढ़े, आपके समाज में क्राइम न हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में बताओ। एक सोशल वर्क है। आज मैं देखता हूँ, रोज़ पेपर में पढ़ता हूँ, सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये के लिए लोग मर्डर कर देते हैं। तो अगर वो कमाएंगे तो ऐसा काम नहीं करेंगे। आज लोगों के पास पैसे नहीं रहते हैं, इसलिए क्राइम करते हैं। लोग सुसाइड कर लेते हैं, नहीं कमा पाते हैं, फ्रस्ट्रेशन में आकर के सुसाइड कर लेते हैं। तो दोस्तों, हम अपने समाज को बचा रहे हैं नेटवर्क मार्केटिंग सिखा करके। आप एक बहुत सोशल वर्क कर रहे हो, बहुत नोबेल प्रोफेशन का काम कर रहे हो कि आपके वजह से किसी के घर में पैसे आएंगे, किसी की ज़िंदगी बच जाएगी। तो आप प्राउड फील करो, you are doing a good work. आप फील करो कि मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, मैं किसी को कुछ देने जा रहा हूँ, मैं किसी को कुछ लेने नहीं जा रहा हूँ। दोस्तों, जब आपके अंदर ये फीलिंग आएगी तो आप शान से किसी को जाके बता पाओगे। मैं यही बोलूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्लान शेयर करो। आप नेटवर्क मार्केटिंग में लोगों को ला करके बहुत बड़ा एहसान कर रहे हो। हमारे देश की तरक्की होगी, हमारे देश को ज़्यादा टैक्स मिलेगा। आज होता क्या है, हम लोग मार्केट से नल्ला प्रोडक्ट लेते हैं जिससे सरकार को टैक्स नहीं मिलता। यहाँ पर एक एक रुपए की बिलिंग होती है तो सरकार को भी टैक्स मिलता है, हमारा देश भी आगे जाएगा। इसलिए हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी भी चाहते हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग डेवलप हो। स्टार्टअप स्किल उन्होंने चालू कराया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग बिजनेसमैन बने। गवर्नमेंट कितने लोगों को नौकरी देगी?
आज नौकरी नहीं है, लोग फ्रस्ट्रेशन में उल्टे सीधे काम कर रहे हैं। तो अगर इन सबको बचाना है आपको लोगों को, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अपने प्लान के बारे में शेयर करो। हेल्थ is wealth. अच्छे क्वालिटी का हम प्रोडक्ट यूज करेंगे, हमारा पैसा डॉक्टर के पास नहीं जाएगा, हेल्थ अच्छी रहेगी। तो सर मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगा। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा नेटवर्क मार्केटिंग को प्रमोट करो। नेटवर्क मार्केटिंग से बढ़िया कोई बिजनेस नहीं है। नेटवर्क मार्केटिंग में हर आदमी कामयाब हो सकता है। तो आप लोग इस इंडस्ट्री को प्यार करो, इस इंडस्ट्री के बारे में जानकारी लो, ज़्यादा से ज़्यादा बुक पढ़ो। हर इंसान को डेली कम से कम एक मोटिवेशनल बुक पढ़नी चाहिए। पाँच से दस मिनट, आधा घंटा भी अगर आप डेली पढ़ते हो, महीने में एक बुक पढ़ते हो, तो साल में बारह बुक पढ़ोगे। होता क्या है, जब हमको पढ़ाई करनी थी बचपन में तो हमने पढ़ाई नहीं किया, ठीक है आपने पढ़ाई नहीं किया, लेकिन आज जो हमारी मोटिवेशनल बुक है उनको पढ़ो। उनको पढ़ने से लाइफ में आप बहुत तरक्की करोगे। मैं यही चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस इंडस्ट्री से आगे बढ़ें, इस इंडस्ट्री का नाम हो। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आपको डेली हमारे नए नए वीडियो मिलते रहेंगे और आपको जो भी मैं सिखा सकता हूँ, जो भी मुझसे बनेगा, मैं सिखाने की कोशिश करूँगा। आप लोग मुझे इतना मान सम्मान दे रहे हो, प्यार दे रहे हो, इसके लिए धन्यवाद। गुड आईएमसी दोस्तों, गुड आईएमसी।